स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम military school के कट ऑफ के बारे में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, military school का एग्ज़ाम कल ही तीन अप्रैल को हुआ है। तो फ्रेंड्स, उसका क्या cut off जाने वाला है इस बार हम इस वीडियो में इसी पे चर्चा करेंगे और क्या cut off जा सकता है इसके बारे में हम देखेंगे भी। और class 6, class 9 दोनों का ही cut off हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि और भी कोई cut off से अगर ऑफिशियली नोटिफिकेशन आता है या रिजल्ट डेट से कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो उससे रिलेटेड मैं वीडियो बनाऊँ और उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। और हमारे Insta ID Socialeducation9 को भी ज़रूर फॉलो कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया गया है। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये military school 2022-23 सेशन का यहाँ पे cut off दिया हुआ है। ये class 6 के लिए हम सब-, सबसे पहले बात करते हैं डिफेंस कैटेगरी। डिफेंस कैटेगरी में जो जनरल हैं, ओबीसी हैं, एससी हैं और एसटी हैं, उनके बारे में सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको पता होना चाहिए कि जो class 6 का cut off है वो 150 में से ही तैयार होता है। जो 50 मार्क्स इंग्लिश का होता है, टोटल मार्क्स 200 होते हैं। जो military school का एग्ज़ाम होता है वो टोटल 200 मार्क्स का होता है और 50 मार्क्स का इंग्लिश होता है। लेकिन इंग्लिश में क्वालिफाइंग मार्क्स ही स्कोर करना होता है। अगर आप क्वालिफाइंग मार्क्स भी स्कोर नहीं कर पाते हैं तब आप जो है वो फेल होंगे। लेकिन अगर क्वालिफाइंग मार्क्स से अबव है आपका इंग्लिश में तो आपको इंग्लिश के लिए डरने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए इंग-, इंग्लिश का मार्क्स जो है वो cut off में, अ, नहीं लिया जाता है। इंग्लिश को छोड़कर आपके जो बचे तीन सब्जेक्ट 50 50 50 नंबर का जो होता है तो वो होता है 150। तो इन 150 में से cut off जो है वो तैयार किया जाता है। इंग्लिश में बस आपको क्वालिफाइंग मार्क्स लाना होता है। क्या क्वालिफाइंग मार्क्स है military school के द्वारा निर्धारित है और वही क्वालिफाइंग मार्क्स आपको इंग्लिश में स्कोर करना होता है। तो आप देख सकते हैं कि जो जनरल कैटेगरी के लिए cut off है वो 124 है। मीन्स 150 में से 150 में से डिफेंस के लिए जनरल कैटेगरी में 124 cut off जो है वो लाना ज़रूरी है। ओबीसी में 118 मार्क्स लाना ज़रूरी है, एससी में 110 एंड एसटी में 106। फ्रेंड्स, ये cut off जो है वो एक्सपेक्टेड है, ये expected cut off है, ये पूरा डिफिनिट cut off नहीं है।
इससे जो है वो प्लस माइनस हो सकता है, इसके लगभग में ही कट ऑफ इस साल जाएगी। ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि ये डिफिनेट नहीं, इसके अराउंड में ही कट ऑफ जो है वो जाएगा। तो आप ये देखिए कि जो जनरल में 124 कट ऑफ है तो आपका मार्क्स जो है वो इससे ज़्यादा हो रहा है कि नहीं। अगर आपका 124 से मार्क्स ज़्यादा बन रहा है तो आपका सिलेक्शन श्योर है। ओबीसी में 118 कट ऑफ है तो अगर ओबीसी कैटेगरी वाले का 118 से ज़्यादा स्कोर बन रहा है तो उनका जो सिलेक्शन है वो श्योर है कि उनको इंटरव्यू कॉल लेटर आएगा। फ्रेंड्स, इसके बाद अगर हम बात करें तो सिविलियन कैटेगरी में जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी के बारे में बात करते हैं। सिविल कैटेगरी से जो जनरल हैं, ओबीसी हैं, एससी हैं और एसटी हैं, तो जनरल के लिए है 135 मार्क्स, ओबीसी के लिए 128 मार्क्स, एससी के लिए 121 मार्क्स एंड एसटी के लिए 117 मार्क्स। और ये भी 150 में से ही है, ये class 6 का ही है, ये 150 मार्क्स में से ही क्या है बना हुआ ये कट ऑफ है। अगर आपके 135 से प्लस बन रहे हैं तो आपका इंटरव्यू कॉल लेटर आएगा, आप श्योर रहिए। ओबीसी कैटेगरी के लिए अगर 128 से ज़्यादा मार्क्स बन रहे हैं तो उनका भी इंटरव्यू कॉल लेटर आएगा, ये आप श्योर रहिए। एससी 121 और एसटी 117, यहाँ पर जो कट ऑफ लिखा हुआ है अगर इससे ज़्यादा आपका स्कोर हो रहा है तो आप श्योर रहिए आपको इंटरव्यू कॉल लेटर आएगा। फ्रेंड्स, आपने अप, अपना आंसर ज़रूर ही मैच किया होगा और आपका क्या एक्सपेक्टेड स्कोर है यह भी आपने ज़रूर ही चेक कर लिया होगा। तो उसी एक्सपेक्टेड स्कोर के अनुसार आप यह जो है चेक कीजिए, आप मिलाइए कि आपका इससे आ, कितना आगे या पीछे हो रहा है। अगर अगर इससे एक या दो नंबर के लिए आपका पीछे भी है तो भी आपका जो इंटरव्यू कॉल लेटर है वो आ सकता है। ये आ, आप संभावना में ये रहेगा कि आ सकता है, लेकिन जिनका इनसे ज़्यादा है उनका कंफर्म है कि आएगा। अगर मान लीजिए कि ये सिविलियन कैटेगरी के लिए जनरल में अगर 135 मार्क्स लाने हैं, 135 मार्क्स लाने हैं, लेकिन अगर आपका जो स्कोर है वो 132 बन रहा है तो आपका आ सकता है, आपका आ सकता है, कुछ चांस है, मीन्स 60% चांस है, लेकिन अभी भी यहाँ पर चांस है कि आपका जो इंटरव्यू कॉल लेटर है वो नहीं आ सकता है। लेकिन अगर किसी ने 137 स्कोर किए हैं तो इनका आएगा ही आएगा, ये कंफर्म रहे। 132 वाले जो हैं वो सोच में रहेंगे कि आएगा या नहीं आएगा, लेकिन जो 137 वाले हैं वो कंफर्म रहिए कि आपका जो इंटरव्यू कॉल लेटर है वो आएगा। तो ये हमने बात कर लिया class 6 के कट ऑफ के बारे में। यहाँ पर हमने देखा डिफेंस कैटेगरी के लिए जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी, एक बार दोबारा से आप देख लीजिए। और इसके बाद इसके बाद हमने बात किया सिविलियन कैटेगरी में जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी के लिए। तो अब चलते हैं class 9 के कट ऑफ के बारे में। सॉरी, इससे पहले हम गर्ल्स के कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं कि गर्ल्स का क्या कट ऑफ है।
तो class 6 में जो गर्ल्स के लिए cut off है वो 133 है जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए 129, एससी 123 एंड एसटी 118। ये गर्ल्स के लिए cut off है, जनरल के लिए 133, ओबीसी के लिए 129 एंड एससी के लिए 123, एसटी के लिए 118। अब इसके आगे चलते हैं तो क्लास नाइन्थ का cut off है। क्लास नाइन्थ में डिफेंस कैटेगरी के लिए सबसे पहले बात करते हैं तो जनरल में 172 cut off, ओबीसी में 165, एससी में 162 और एसटी के लिए 159 cut off यहाँ पर एक्सपेक्टेड बन रहा है। तो आपको इससे ज़्यादा स्कोर करना है। अगर आपके इससे ज़्यादा स्कोर हैं तो आपका समझ लीजिए कि 95% चांस है कि आपका इंटरव्यू कॉल लेटर आएगा। अब फ्रेंड्स चलते हैं सिविलियन कैटेगरी की तरफ। सिविलियन में अगर हम जनरल के बारे में बात करें तो 184 जा सकता है। इनका 200 मार्क्स का पेपर होता है। क्लास नाइन्थ का जो पे, पेपर है वो 200 मार्क्स का है और इनका जो cut off है क्लास नाइन्थ का वो 200 मार्क्स पे ही तैयार होता है। class 6 का cut off 150 पे तैयार होता है, लेकिन जो क्लास नाइन्थ का है वो 200 पे तैयार होता है। तो सिविलियन कैटेगरी में जनरल को 200 में से 184 लाने हैं, ओबीसी को 181, एससी में 175 cut off जो है वो स्कोर करना है, एसटी में 171। तो ये था क्लास नाइन्थ का cut off civilian category के लिए, जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी। और यहाँ पर डिफेंस कैटेगरी में जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी के लिए ये cut off है। फ्रेंड्स ये expected cut off है, ये cut off जो है वो एक्सपेक्टेड है, ये डिफिनिट नहीं है कि इतना ही जो यहाँ पर मार्क्स मैंने जो यहाँ पर आपको मैं बता रहा हूँ वो श्योर इतना ही जाएगा, ये कोई डिफरेंट नहीं है, ये एक्सपेक्टेड है। इसी के अराउंड में जो है वो cut off जाएगा। तो अगर इसके अराउंड में आपका स्कोर बन रहा है, क्योंकि आपका भी स्कोर तो एक्सपेक्टेड है, आपने यूट्यूब पर जो आंसर की वाला वीडियो पड़ा है वहाँ से आप अपना आंसर की जो है वो मैच कर रहे हैं और अपना स्कोर आप अनुमान लगा रहे हैं, तो उसी से आप यह भी चेक कीजिए कि इस cut off के अराउंड में आपका स्कोर बन रहा है कि नहीं। अगर इससे ज़्यादा है तो आपका 95% चांस है कि आपको इंटरव्यू कॉल लेटर आएगा, और इससे कम है तो आप सोच में रहेंगे कि आएगा या नहीं आएगा, लेकिन इससे ज़्यादा वाले वालों को आएगा ही आएगा। तो फ्रेंड्स इसी के साथ इस वीडियो को एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो का टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। मैंने आपको इस वीडियो में class 6 और क्लास 9 दोनों का ही cut off बताया है। military school का क्या cut off गया उसके बारे में आपको मैंने बताया है।
तो उम्मीद करता हूँ कि आपने अच्छा ही स्कोर किया होगा और आपका इंटरव्यू कॉल लेटर भी ज़रूर ही आएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा और आपके लिए हेल्पफुल था तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए और भी अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि वो भी जान सकें कि cut off जो है वो क्या जा सकता है, expected cut off military school का क्या है, और वो भी अपना जो है वो पेपर इसी बेसिस पे एनालाइज करें।
और फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि रिजल्ट से भी रिलेटेड अगर कोई अपडेट आता है तो उस पर मैं वीडियो बनाऊं और वो वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर देते हैं तो आपको हमारे चैनल का हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन जाएगा। तो military school के बारे में अभी बहुत सारे वीडियोस को अपलोड करना है जो कि आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसके आगे ऑफिशियल कट ऑफ भी रिलीज़ होगा। फ्रेंड्स, ये expected cut off है, ऑफिशियल कट ऑफ अभी रिलीज नहीं हुआ है। तो जब भी ऑफिशियल कट ऑफ रिलीज होगा उस पर भी आपको मैं अपने वीडियोस के माध्यम से जानकारी दूंगा। इसके अलावा रिजल्ट कब रिलीज होना है, इंटरव्यू डेट और एडमिशन डेट क्या है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जो है वो मैं आपको अपने वीडियोस के माध्यम से दूंगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि हर एक इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। और हमारे इंस्टा आईडी को भी ज़रूर फॉलो कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया गया है।